hanumanji ने क्यों लिया था पंचमुखी अवतार? जाने वजह और पूजा का विशेष महत्व। hanumanji भक्तों पर आने वाले संकट को तुरंत हर लेते हैं, इसी कारण उनको संकटमोचन के नाम से भी जाना जाता है। एक बार भगवान श्री राम के भी संकट में पड़ जाने पर hanumanji ने पंचमुखी अवतार लेकर उन्हें भी संकट से उबारा था। hanumanji का पंचमुखी अवतार। रामायण के प्रसंग के अनुरूप लंका युद्ध के समय जब रावण के भाई अहिरावण ने अपनी मायावी शक्ति से स्वयं भगवान श्री राम और लक्ष्मण को मूर्छित कर पाताल लोक लेकर चला गया था, जहां अहिरावण ने पांच दिशाओं में पांच दिए जला रखे थे। उसे वरदान था कि जब तक कोई इन पांचों दीपक को एक साथ नहीं बुझेगा, अहिरावण का वध नहीं होगा। अहिरावण की इसी माया को समाप्त करने के लिए hanumanji ने पांच दिशाओं में मुख किए पंचमुखी Hanuman का अवतार लिया और पांचों दीपक को एक साथ बुझाकर अहिरावण का वध किया। इसके फलस्वरूप भगवान राम और लक्ष्मण उसके बंधन से मुक्त हुए। पंचमुखी Hanuman के पांचों मुख का महत्व। पंचमुखी hanumanji के पांचों मुख पांच अलग अलग दिशाओं में हैं एवं इनके अलग अलग महत्व हैं। वानर मुख, यह मुख पूर्व दिशा में है तथा दुश्मनों पर विजय प्रदान करता है। गरुड़ मुख, यह मुख पश्चिम दिशा में है तथा जीवन की रुकावटों और परेशानियों का नाशक है। वराह मुख, यह मुख उत्तर दिशा में है तथा लंबी उम्र, प्रसिद्धि और शक्तिदायक है। नृसिंह मुख, यह दक्षिण दिशा में है, यह डर, तनाव व मुश्किलें दूर करता है। अश्वमुख, यह मुख आकाश की दिशा में है एवं मनोकामनाएं पूरी करता है। पंचमुखी Hanuman की पूजा विधि। पंचमुखी hanumanji की प्रतिमा या चित्र को सदैव दक्षिण दिशा में लगाना चाहिए। मंगलवार hanumanji की पूजा का विशेष दिन होता है। इस दिन लाल रंग के फूल, सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करने का विशेष महत्व है। इसके साथ गुड़ व चने का भोग लगाना चाहिए एवं सुंदरकांड या Hanuman चालीसा पढ़ने से विशेष लाभ होता है। इसके अतिरिक्त घर के दक्षिण पश्चिम कोने में पंचमुखी Hanuman का चित्र लगाने से सभी तरह के वास्तुदोष मिट जाते हैं।